हरे किष्णा स्टूरें गुद मॉर्निंग तुदेए एक्स्प्लेइन फॉर्मिंग स्मॉलेस्ट अंग्रेटेस नंबर ओपन पेज नंबर एटीन हम छोटा नंबर और सबसे बड़ा नंबर बनाना सीखेंगे आज ठीक है कि ऐसे छोटा नंबर कैसे बड़े नंबर हम बनात हैं ठीक है वन पॉइंट देखेंगे इसका लैटेस ट्रेक ट्रीडिजेट्स हमें ट्रेडिजेट्स दिए गए हैं यहां पर देखेंगे फोर सेवन एंड फाइफ ओगे टुगाट इस्मॉलेस नंबर अब आपको बोला गया है कि इन तीन नंबर से आपको स्मॉलेस नंब बनाना है क्या बनाना है स्मॉलेस नंबर तो आप कैसे बनाएंगे आपको तो आता है नहीं कि कैसे बनाएंगे तो इसकी भी एक मैथर्ड है यह हम समझेंगे कि हम स्मॉलेस नंबर बनाते कैसे हैं ओके सबसे पहले हम क्या करेंगे वी अरेंज डिजेट असांडिंग और अ चाहिए, ascending order में सबसे छोटा, उससे बड़ा, उससे बड़ा और सबसे बड़ा, ओके, जब हम ascending order में arrange करेंगे, तो हमें हमारा smallest number निल जाएगा, आपको यहां पर दिया गया तो 4, 7 and 5, which is smallest number 4, so we write 4, next number is 5, we write 5 and the last greater number is 7, तो we write 7, तो हमें smallest number क्या मिला, 457, okay, smallest number अगर हमें चाहिए, तो हमें क्या करना है, सबसे छोटा number पहले लिखना है, उससे बड़ा और सबसे बड़ा, ठीके, ascending order में हमें digits को arrange करना है, next is greater number हमें बनाना है, ठीके, यह तो हमने smallest number बनाने का तरीका सीखा है, कि हमें ascending order में लिख लिखना है, get करना है, to get the greatest number, we arrange the desert in descending order, इसमें आपको सेम है, उसमें आपको ascending लिखना था, इसमें आपको descending लिखना है, means सबसे बड़ा number आपको पहले लिखना है, then सबसे चोटा पर सबसे चोटा आखरी में, तो हमें greater number मिल जाएगा, okay, यह forming है, smallest number बनाने के लिए ascending order में number लिखेंगे हम, और greater number बनाने के लिए descending order में हम number लिखेंगे, okay, ऐसे ही four digits में भी हमें करना है, अगर आपके four digits दी गई है, उसी कुसको भी आप arrange करेंगे, ascending order में, और greater number बनाने के लिए descending order में, ठीक है, three digits में भी आपको same लिखना है, four digits में भी आपको same करना है, ascending के लिए ascending order हमें अरेंज करेंगे तो हमें smaller number मिल जाएगा और descending order हमें अरेंज करेंगे तो हमें greater number मिल जाएगा ओके, let's take 4 digits, अब यहाँ पर देखेंगे हमें 4 digits दे गई 4, 1, 0 and 7, ठीके, अब यहाँ पर कुछ थोड़ा समझेंगे आप ध्यान से यहाँ पर आपको arrange decision ascending order हमने अरेंज वह प्रोसेस के smaller number बनाने के लिए लेकिन आप यहाँ देखेंगे सबसे smaller number क्या है 0, ठीके, लेकिन यहाँ पर हम 0 से starting number नहीं करना है ठीके, क्योंकि अगर 0 हम starting करेंगे तो कोई मतलब कोई number start नहीं होता है 0 से, है ना कोई मतलब नहीं है 0 का, तो 0 को हम सबसे smaller number 0 है लेकिन हम 0 को first place पर नहीं लिखेंगे, उससे बड़ा number क्या दे रखा है हमें 1, तो हम 1 लिखेंगे, लेकिन 0 को हम second place पर लिखेंगे स्टार्टिंग पर हमें 0 नहीं लिखना है, 0 से हमें कोई भी number शुरू नहीं करना है ठीके, it is important to understand, यह आपको समझ में आना चाहिए कि 0 से number नहीं start करना है यह आपको ध्यान रखना है, उसको हम second place पर ले लेंगे तो हमें हमारा greater number मिल जाएगा, ठीके, 0 से starting नहीं करना है number यह आपको अच्छे से ध्यान रखना है, उसको हम second digit पर लेंगे 10 की place पर ले लेंगे, 400 की place पर ले लेंगे, लेकिन 1000 के place पर हमें 0 नहीं लिखना है, ठीके Now this is exercise complete, remaining exercise we will do in next session Hare Krishna, have a great day